हेलो दोस्तों जैसा के देख पार है किया की सोनेट है 2021 का मोडल है डीजल कार है गारी अभी चालू पोजीशन में है जैसा के देख पार है और आउटसाइट टेंपरेचर आप देख लीजिए फूट अब थाटी सीक्स डिग्री संटीग्रेड है एसी मैंने चालू रखा हूँ जैसा के देख पार है कुलिंग टेंपरेचर आप देख लीजिए 8.1 पे आ चुका है और इसका कंट्रोल पैनल का मोडिफाई देख लीजिए ए कंट्रोल पैनल कैसे बनाया इसका जैसा के आप गाड़ी देख लीए यह यह आटो का प्रोपर चल्ड है यह फ्रोंट डिफोगर का है प्रोपर चल्ड है यह मोट बटन प्रोपर चल्ड है यह ब्लोड स्पीड प्रोपर चल्ड है यह आउटसाइट का है आउटसाइट का कभी यूज़ करने करेता है यह आपको पता ही है जब एसी बंद रखते हैं आप तभी आउटसाइड डियर का बटन चालू रखने करेता है प्रोपर चल रहे है और कभी-कभी आप ज्यादा टाइम एसीज यूज करते हैं यानि कि गाड़ी पूरी चेल्ड हो जाती है तो अंदर आउक्षिएन की कमी हो जाती है तो क्योंकि आउटसाइड का यह जो बटन आप चालू रखते हैं तो अंदर की हो अंदर आती है तो इसको पांच मिनट के लिए आफ कर दें ताके बाहर से औक्सिएन फ्रेज औक्सिएन आ जाए और बाकि सब रोबर चल रहा है तो हीटर मैं हाई करता हूं इसका है देशा के देख पा देखते हैं कितना तक जा रहा है जब तक के लिए वीडियो में होल्ड कर रहा हूं जैसा के देख पा रहे हैं 47.9 तक पहुच गया है इसका सभी सिस्टम पर चल रहा है आपके पास भी अगर यह मोडल की गाड़ी है तो आप चेक कर सकते हैं खुच से थर्मामेटर लेगा क तो आप मेरे चैनल में अगर ने हो तो प्लीज लाइक कोमेंट सब्सक्राइब करना ना बुले प्लीज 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 थैंक्स पर वाचिंग जब तक के लिए बाई बाई अल्ला हाफीज